ओके तो आप देख सकते हैं हमारा final project क्या है actually जब हम लोग इसको create कर रहे हैं तो मुझे नहीं पता था क्या हम लोग बनाने जा रहे हैं but at the end आप देख सकते हो यहां पर काफी खुबसूरा design create हो चुका है और यह जो हम लोगोंने सिर्फ और सिर्फ अभी तक HTML और CSS use किया और अब जो है इसको हम लोग और आगे नीचे लेकर चलेंगे तो ओके हैलो दोस्तों क्या हल चाल है आप सभी के हम वापस आ चुके हैं एक नए project के साथ और आपका काफी जादा support हमें देखने के लिए मिल रहा है YouTube पर ऐसे support बनाए रखो तब ही हम जो है motivate हो पाते ऐसी वीडि होता है तो मैं किसी website का copy नहीं create करूँगा मैं सोच रहा हूँ खुद एक नया design जो है create किया जा और कहीं से नहीं से 2-4 design मतलब देखके वहाँ से कुछ मुछ मुझा inspiration मिला तो चलो उसी को आज create करते है मुझे नहीं पता at the end क्या result बनेगा काफी कुछ अलग होने वाला आज का वीडियो तो चलो जो जो problem face होगा उसको हम लोग देखेंगे और कैसे उसको sort out करते यह भी चीज हम देखेंगे और आपको अगर वीडियो को थोड़ा लेंदी लगता तो आप इसको जो है 1.25 या फिर 1.5 x पर करके देख सकते हो और चलो इसमें जो है अभी जो हम लोग स चाहिए HTML, CSS का और JavaScript का अगर आपको knowledge नहीं है तो आप हमारा course enroll कर सकते है और course जो है वो काफी जल्द स्टार्ट होने वाला I think next month से जो हमारा new course इस्टार्ट होने वाला new batch इस्टार्ट होने वाला जो की paid रहेगा तो अगर आप interested हो हमारे वीडियो को देखने के बाद आपको लगता है कि नहीं हम आपके life में कुछ value आइड कर सकते है तो जरूर आप हमारे साथ आओ आपके life को और आपके जो carrier को एक नया point देने में बहुत help करेंगे चलो ठीक है तो बढ़ते हैं आपने computer screen के तरफ और आप जो है सबसे पहले एक folder create कर लेते हैं और मैं उसका नाम देता हूँ portfolio ठीक है और इसको जो है मैं करता हूँ open with code आपका first interface कुछ ऐसा दिखेगा vs code का और देन उसके बाद आपको दो फाइल बना लेने यहापर एक index.html और दूसरा जो है एक style.css ठीक है मैंने यहापर दो फाइले बना ली और अब जो है इस फाइल में में काम करूंगा सबसे पहले इसका boilerplate लिख लेता हूँ पता है आपको बहुत easy है क्या कि हमेंने सिर्फ और सिर्फ जो है यहाँ पर एक स्क्राइब में साइन दिया और बस एंटर प्रेस करो यह टाइब प्रेस कर दो और यहाँ पर टाइटल चेंज कर सकते हो मैं चेंज करके कर रहा हूँ इसके बाद हम लिंक करेंगे अपना css को और पहले फुरसत में आपको पता है हम क्या करते हैं हम करते हैं लिंक किसको html को चलो यह भी कर लिया और यहाँ पर create करते हैं में और मैं काम करता हूँ इसे half-half screen पर divide कर लेता हूँ ताकि आपको देखने के लिए यहाँ पर मिले clear लिए सब कुछ ठीक है तो हमने एक main create किया और main के अंदर मैं थोड़ा सा और zoom कर सकता हूँ क्या नहीं काफी जाला हो जागा मुझे थोड़ा सा दिक्कत होगा code करने में चलो ठीक है तो यहाँ पर हमने html का लिख लिख लि वीडियो आप लोगो बना के देदूँगा आखिर हम लोग यह बॉयले प्लेट क्यों लिखते हैं css में ओके चलो यहाँ पर विट हमने दिया 100% और यहाँ पर हाइट जो है वो भी दिया मैंने 100% ठीक है अभी मैंने नॉर्मल कुछ ज्यादा किया नहीं है नॉर्मल हमारा प्रावलम ना हूँ चलो तो मेंन को हमने यहाँ पर दिया और यहाँ पर एक काम करते बैक्ग्राउंड कलर देते हैं अश्लेक 0000 मतब कि प्योर ब्लैक और अब जो है इससे मैं लाइफ सर्वर पर ओपन कर लेता हूँ तो यह आपको दिख रहा है लाइफ सर्वर पर मैंने इस प्रेट करेंगे कि पहले मैं यह बताता हूँ कि मेरे दिमाग में कैसा क्या चल रहा है ठीक है उसी साफ से हम लोग इसको आगे बढ़ाएंगे ठीक है मैं जैसा सोच रहा हूँ कुछ यूनिक साथ बना ही लेंगे प्याले दोस्तों शेलो ठीक है तो मैं ऐसा कुछ सोच सब्सक्राइब कर लेते हैं यह जो हमारा एक प्यारी सी लड़की है जो कि यहां पर आप देख सकते हो ठीक है इसको मैं करता हूँ थोड़ा और चोटा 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 ठीक है कुछ ऐसा मैं सोच रहा हूँ क्रेंगे यह हो गया ठीक है और इसके जो है टॉप में जो है लिखा हुआ है नहीं लिख देता हूँ अभी के लिए फिलाल बाद में देखेंगे यहां क्या लिखना है और मैं इसको कर देता हूँ कलर वाइट ठीक है खुछ इस तरीके से और यह हमारा मालों कि यहां पर थोड़ा सो और इसको बढ़ा करते हैं चलो ठीक है और एक साइ बडर कलर यह कर देता है समथिंग कुछ ओछ रहे हैं और इसको करते हैं यहां पर और ठीक है इसके अंदर कुछ लिखा रहाएगा गया टी श्टारटेद या संपिंग जो भी आभी के लिए आफिक लिए रहेगा इसके सेंटर में उस तरीके से और देन जो है यह सोच रहा आपके मैं इसका काम करता हूं यह इस तरह से देदेता हूं ठीक है चलेगा और क्या कर सकते हैं इसमें बट यह जो है उपर अच्छा निहीं लग रहा है इसको पीछे कर दिया मैंने और ठीक टाक तो लग रहा है यह फॉंट वेगर आम लोग देख लेंगे इसमें जो चैंज क्योंकि यह यह मुझे खाली लग रहा तो यहां पर तीन लाइन का मैं चाहता हूं कुछ इस तरीके से रेंडम से टेक्स्ट रहेगा और फॉष इस तरीके से मैं लेकर चलना चाहता हूं और यह जो पीछे वाला जो हमारा सरकल है इस पर कुछ एनिमेशन हम लोग परफॉर अच्छा जो हम लोग क्रियेट करेंगा मेरे भरोसा है पूरा वीडियो देखो अगर पसंद नहीं आ है तो डिसलाइक मारकर चले जाना अजकर डिसलाइक का बटन है क्या है ओके चले ठीक अगर आपको पसंद ना है वीडियो तो डिसलाइक मार देना कोई दिक्कत ने यह तो मैंने एक graph idea दिया, बहुत खतरनाक बनने वाला है, हमारा design और खतरनाक ना बने ऐसा कभी हो इनी सकता, चलो, ठीक है यह हमारा एक graph idea होगा कि हमें कुछ इस तरीके से बनाना, जैसा आप यहाँ पर देख सकते हो, हमें एक nav बनाना, ठीक है, मैं यहाँ पर nav create कर लेता ठीक है, और nav के अंदर हमारा एक left part था, तो मैं उसको a tag में रख लेता हूँ, और a tag के लिए फिलाल तो कुछ नहीं है, और यहाँ पर मैं माल लो कि कुछ भी random से देता हूँ, नाम कुछ भी रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, अपना property यह नाम का, ठीक है, और एक काम करते है राइट साइड में भी एक देते हैं, और जिसके अंदर जो है, मैं एक create करूँगा button, और उस button का नाम रखेंगे है, higher button, ठीक है, उसके अंदर मैं कुछ text लिख देता हूँ, higher now या फिर higher me, higher me रखते हैं, ठीक है, और जो button होगी हमारे left और right में, चलो ठीक है, तो यहाँ पर पढ़े हैं, हमें element आगल बगल चाहिए, align item करते हैं, center और justify content करते हैं, space between, ठीक है, और इसके साथ-साथ जो है, padding add करेंगे, 0VW, top bottom, और left-right जो है, हम add करेंगे, something 10VW, ठीक है, इतना सही चल रहा है, इतम काईदे से सही चल रहा है, अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अब बनाना ATAC को सबसे पहले तो customize करते हैं, और ATAC को text decoration करते हैं, none, text decoration मैंने कर दिया, none, और उसके बाद जो है, मैं करूँगा, यहाँ पे colorist का, hashtag appff, ठीक है, आपको यहाँ पर दीख रहा है, और काफी छोटा दीख रहा है, चल तो font size को increase कर देते हैं, font size करते हैं, something 0.8VW, ठीक है, काफी छोटा है, कोई बात नहीं, काफी छोटा हो, तो मैं बढ़ा कर दूँगा, ठीक है, अभी के लिए 1VW रखते हैं, और बाद में देखते हैं, और क्या changes कर सकते हैं, ठीक है, तो अब यहाँ पर मैंने higher button में आना, उसको जो है, थोड़ा अच्छे से create कर लेते हैं, width मैंने दिया something of 5 to 10, 5VW डालके देखते हैं, और height जो है, वो 2VW, background color जो है, फिलार के लिए मैं कर देता हूँ, यह आपको दिख रहा है, यहाँ पर white color का जो है, और थोड़ा से इसका और width और height में सोच रहा हूँ, इंक्रेस करेंगा, अब मैं बार्डर को, कहता हूँ, border radius जो है, वो 50 pixel कर दो, और मुझे background चाहिए नहीं, तो background को हटा करते हैं, यहाँ पर border कर देते हैं, border करता हूँ, 1 pixel solid और hashtag FFF, यह कुछ इस तरीके से दिख रहा है, और मैं इसको और थोड़ा अच्छे से करूँगा, इसमें काम करते हैं, display flex, मैं इसलिए लगा रहा हूँ, क्य center करो, और justify content कर दो, center, यह सिदा से दी आपका जो है, मतलब एकदम center में आ जाएगा, कुछ इस तरीके से, चलो, काईदे के साथ और आगे बढ़ते हैं, तो, ठीक है, एक काम करते हैं, इस पर hover effect भी बना लेते हैं, कि जब इस पर hover करेंगे, तो इसका background color जो है, वो change है, चलो इसका एक काम करते है, color change करेंगे, hashtag FFF, sorry, 000, और जो इसका background color था, वो हम कर देंगे, hashtag FFF, ठीक है, मतलब opposite कर देंगे, कुछ इस तरीके से, बट यह जो है, अचानक से हो, मैं नहीं चाहता कि हमारा कोई भी animation जो है, वो अचानक से हो, क्योंकि अचानक से कोई life में आता, life में स से चला जाता है, तो थोड़ा सा दुख होता है, तो प्यार से आना चाहिए, और प्यार से जाना चाहिए, उसी तरीके से हम जो यहाँ पर transition लगाएंगे, all or cubic बजी, 0.19 और यहाँ पर 0.5 सेकेंड, ठीक है, अलब 0.5 सेकेंड में आना चाहिए, और 0.5 सेकेंड में चला जा देखने में तो देख लेना, बैट उस से पहले यह देखो, चलो, मैं एक काम करता हूँ, इसका जो है, मैं चाहता हूँ, फॉन्ट जो है, वो थोड़ा चेंज करना है, और मुझे बहुत डिसेंट सा लग रहा फॉन्ट, तो चलो, गूगल फॉन्ट पे चलते हैं, और कुछ अच्छा मिल जा, पॉन्ट, वाउ, यह तो सुरू आने से पहले इक हतम हो गया, कोई बात नहीं, आप इसमें दिखा दो, इस से हठा दो, डिस्पले में कुछ खास आएगा नहीं, सैंसरी, यह काम करता है, मुझे याद नहीं है, उसको ट्राइ करते हैं, अगर वो मि सारे में सर्च करते हैं, पता नहीं किस में है, मुझे याद नहीं है, CINJEL, यह रहा, वो पॉर्ण्ट मिल गया, गुरू, यह रहा, ठीक है, तो इसको जो है, मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, सबको सेलेक्ट करूँगा, किसी को भी नहीं छोड़ूँगा, यह तिंग यह मत करना, क्योंकि हम लोग एक्स्टरनल इस्टाइल फाइल यूज कर रहे हैं, मतलब कि CSS का फाइल, आप सीधा यहां से अंदर वाला पाट कॉपी कर ले, चलो कर लिया, और यहां पे आजाओ, सबसे टॉप में, और टॉप में आने के बाद जो है, यह यह इस्टार दीक रह मुझे जरुवत नहीं है, हटा सकते हो, और रख भी सकते हो, टोटली डिपेंड आन यू, वाव, ब्रो, काफी सांदर लग रहा है, मेरा, थोड़ा सा था है, इसीजन है, ठीक है, एकाम करते इस बटन का है, हाइट थोड़ा सा इंक्रीज करूँगा, मैं 2.5, ठीक है, मैं यहांपे रिट करूँगा, पार्ट वन, ठीक है, यहांपे, यहांसे पारट वन हमारा कृट हुआ हुआ हुआ, और इसके अंदर मुझे एक इमेज रखना है, तो मैं काम करता हूँ, यहांपे इमेज क्रीटेनर बनाता हूँ, ठीक है, ओका, sorry, sorry, यहांपे करेंगा, ड पिएट कर लिया और इमेज सरक्ल को बनाते हैं बट उससे पहले मैं यहां पे दिएँगा इमेज कंटेनर को कुछ हाइट और विट और उससे पहले जो है यहारा पर न फाट को कैसे में भूल गया डॉट पार्ट वन विट मैंने दिया 100% और हाइट मैं कर देता हूँ something 10 मैंने उपर अल्रेडी देख रखा तो इसको करते हैं 90VH ठीक है इतना काफी है और इसको बनाते हैं फिलाल के लिए पोजिशन रिलेटिव क्यों बना रहा है पोजिशन रिलेटिव मैं बताऊंगा आगे बताऊंगा ठीक और मैं इसको करता हूँ आभी के लिए कुछ मत करो इमेज कंटेंट को चलो बनाते हैं इमेज कंटेनर ठीक है इमेज कंटेनर को भी हम देंगा हाइट 100% और विट मतलब हाइट और विट जो है दोनों देंगे 100-100% अब यह जो 100% है हाइट दिया इसका मतलब यह पूरा पे सह जो हंदने हम एक आमेंगे बढ़ते हैं आगे आगे बढ़ते हैं और इसके बाद अम करते हैं इमेज कंटे हन करता है इमेज कंटे में सब्सक्राइब मेता है त af बनाना तो आपको हाइट और विट दोनों जो एव सेम रखना पड़ेगा तो मैंने आप यह सेम रखा और बॉर्डर मैंने कर दिया बैग्राउंड इसका रहेगा नहीं इसका जो बॉर्डर रहेगा जोगी बहुत काफी जादा बोल्ड रहेगा बॉर्डर के लिए मैं यहां पर 50 पिक्सल क्यों नहीं लिए रहेगा थिक हैं जिप्सक्राइगा तो फिफ्टी परसेंड अगर आट और घूर अलग अलग है कहने का मतलब यहां प्यार है सही से सबजना क्यूंकि इसमें बहुत कुछ आप सेप्शित जाओगे जैसे कि यहां पर अंडा बन गया ठीक है क्योंकि हाइट मैंने यहां पर बढ़ा दिया और अगर आप जो है यहां पर सेम रखोगे तो आपका एक प्रॉपर जो सरकल क्रियेट हो जाए और अगर मैं इसको पिक्सल में कर दू तो आप देखो यहां पर क्या होगा य यहां से डिस्प्ले फ्लेक्स बनाया मैंने और कहा इसको एलाइन आइटम कर दो वह यह सेंटर जस्टिपाय कंटेंट भी कर दो सेंटर ठीक है सेंटर हो गया तो यह आगया आपका पार्ट बीच में बट मुझे जो काफी ज्यादा यह जैसा कि हमने डिसाइड के यह वाला दूनते हैं इसके लिए और मैं वह वाला इमेज यूज नहीं कर रहा हूं जो अलरडी हमने अभी देखा चलो तो हम चलते हैं अपने चमनप्राज.com पर और यहां पर मैं सर्च कर लेता हूं 3D पोर्ट्रेट अगर मैं सही से लिख पहूंँ तो ठीक है यह एलियन आ रहा नहीं चे यह एलियन देखते कुछ अच्छा सा मिल्या मैं सोच रहा हूं ब्लैक टाइप का जो बैक्ग्राउंड रहे और कपड़ा भी जो हो ब्लैक रहे है कुछ ऐसा यह तो चल जाता बट इसका वाइट है ऊक्ड़ को मैं पोट पोलियूम अपकर सकता इसको कर सकते हैं बट यह अधर बालाग में यह तो थोड़ा सा अजीब ठीक है यह मैडम काफी जादा मुस्कुरा रही है I think इनों ने जो है क्लोजब से ब्रस किया है इसलिए दात खोल के जो है रखे है ठीक है ब्लैक ड्रेस में तो है बट यह दारू पी रहे हैं तो इनको मैं नहीं ले सकता आप लोगी बोलते हो कि लड़की को क्यों नहीं लगा रहे हो सिफ लड़कियों को क्यों एक शलिए भाव देना पड़ता है लड़की को ठीक है नहीं दोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा चलो इसके पिछे में मैं लॉजिक समझागा अरे अरी-अरी-अरी मैं डम आओ वेर काफी में थोड़ा सा सही लग रहा बट आप नींद में क्यों है मुझे यह चीजा भी तक समझ मैं नहीं आया चलो कोई नहीं आपको मैं नींद से जगाता हूं इसको करो डाउनलोड डाउनलोड एकदम फिरी में होता है यहाँ पे बिना कोई पैसा दिये आप कर सकते हो ड क्वालिटी बैक्ग्राउंड रिमूव ठीक है पहली वेबसाइट आई पहली फुर्सत में आ जाओ और यहाँ पे अपलोड कर दो डाउनलोड करो और यहां से यह करो अपलोड अगर अपलोड हो चाहे तो क्या आगा नहीं ने वहीं मुझे पता था मुझे पता था कि आप ऐसा ही कुछ करने वाले हो ठीक है तो उसका भी उपाया है मेरे पास एक काम करो इमेज साइज रिड्यूशर ऐसा कुछ सार्च कर लो इमेज फाइल साइज रिड्यूशर और पहली वेबसाइट जो आएगी रिडियूसीमेज.com चले जाओ यहाँ पे करो अपलोड प्याव करते हैं हो गया है डाउनलोड दोस्तों अब यहां से करो इसको डायरेक्ट यहां अब ले ले लेना ठीक है वेट कर लो कर रहा हूं कर रहा हूं वेट अगर आपने प्रोसेस करके नहीं दिया तो फिर आपके साथ हो जाएगा बहुत बुरा और यह काफी ज्यादा अच्छ करते हैं कि यहां पर लगाते हैं वह इम एज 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 था थीक है । यहां पे हमने यह .पुट कर दिया। हम फूट करेंगे इमेज, अप अप देख सकते हूँ हमारे फाल में। यहां पर आच उया मैं इसके नीचे पूट करेंगे हमारा इमेज के लिए लगाएंगे इमेज सर्कस करते हैं किया इमेज लोड दूआ हो तो किया काफी ज्यादा बढ़ा हो गया इमेज को यहां सभी करते हैं इमेज कंटेनर के अंदर जो हमारा इमेज है उसको विट दो तुम 25 वी डबलो ठीक है यह काफी जादा और यह इधर आ गया तो इसको इधर ना लाने के लिए हम एक काम करेंगे कि ऑर इसको करेंगे करेंगे के शोने के मैं करने के लिए आप जोंट प्ररच को आपि स ऐब तो काफी थोड़ा समय और इमेज का सइज बढ़ाओं आउंगा 35 इतना हमारा सबकुर सही चल रहा है जैसा हमने सोचा था वैसा बन रहा है यहां पर है की सब्सक्राइब है अब उसको बनाते हैं इमेज़ कंटेणर होगि अब इमेज कंटेनर के अंदर ही जो है और चीज़ बनाएंगे जिसका नाम रहेगा हमारा और डॉट पार्ट वन उसके बाद यहां पर जो है कंटेंट फार्ट वन कंटेंट हमने बना उसके अंदर हम एक हैच वन बना रहे हैं जिसमें की कुछ लिखा हुआ है अब क्लिया अब के लिखा है Kframe क्लिख कुछी रहेएं हक पर्ड़ियो ions ऑनीच हमने उसका देखर अंदर कुछ ऐसा मैंने लिग जाए कि फोर मौर इसक्रॉल डाउन चला तो अब यहां पर पार्ट वन को हम बनाते हैं डॉट पार्ट वन कंटेंट टीक है उसको हम करते हैं विट जो हम देते हैं विट देने का जरुवत है इसको अब जो करते हैं पूपर रहे हैं क्योंकि हमें इसको एक और लियर उपर रखना है जो कि हमारे image के भी उपर रहेगा तो इसलिए जो हम इसे position absolute करके इसका layer बढ़ाएंगे तो z index करेंगे इसका something मैंने 1 दिया तो इसको करते है 2 आप चाहो तो और भी बढ़ा सकते हो z index उससे कोई दिक्कत नहीं है इसको z index देने से कोई फायदा नहीं हम जो इसके अंदर का element बनाएंगे उसको देदेंगे जैसे h1 जो हमारा उसको हम लोग देंगे और जो एक p tag उसको भी देंगे ठीक है मैं बता रहा हूँ क्यों देंगे उसके पिछे भी रिजन है मेरे पास ठीक है तो चलो अभी मैं जैसा कर रहा हूँ वैसा करते हैं बॉक्तम से मैंने कर दिया इसे 0% तो अभी के लिए देखते हैं क्या आ रहा तो अभी जो है कुछ दिखतो नहीं रहा क्यों नहीं दिख रहा वाई यह क्योंकि जो है यहां पे डॉट पार्ट वन का कंटेंट जो है उसके अंदर जो हमारा एक एच वन है पहले तो सब का कलर देने दो ठीक है पॉंट साइज मैंने कर दिया आप इसमें जो मैं कलर भाव एक यहां तो मैं इसे इग्णोर करूंगा यहां पर मैंने फॉंट साइज के बाद इसमें जो मैं color change कर देता हूं color करते है hashtag FFF और color आप देख सकते हैं यहां पर आपको नदर आ रहा है और मैं इसको यहां center में ले क्या हूंगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे इसको पार्ट वन को है जो हम इसको बनाएंगे display flex और करेंगे align items center और justify content भी कर देते हैं center और उसके बाद जो है इस पर ठीक है अभी के लिए यहां पर आपका एक आरा और इसके just बगल में देखो यहां प्यार आप पर more scroll down ठीक है तो इसको एक काम करते हैं हमें इसको भी नीचे से लेके आएंगे कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत कभी होना भी नीचे है ठीक है तो अब जो है इसके बाद हम मूफ करते हैं मैंने यह बताया था कि हाइट यहां पर देने से क्या प्रावलम हो रहा कि मेरा यह 100% हाइट ले रहा ठीक है जिससे मुझे जो यह content चाहिए था नीचे अब जो है मुझे यहां तो मार्जिन देना पड़े अब बॉटम से थोड़त और जो है माइनस के तरब जो है करना 8% ठीक है यहां चलेगा और मैं चाहता हूँ इसका जो है चेंज करने के लिए पॉंट फैमली तो चलो इसका पॉंट फैमली यही रफ के देखते हैं जो हमने यहां पर लगाया था इसको करो कॉपी और इसको करो यहां पर पेश्ट ओके काफी खुपशूरत ना जा रहा है ठीक है काफी खुपशूरत लग रहा और मैं चाहता हूँ इसको थोड़ा सा और बोल्ड करो तो फॉंट फैमली के साथ साथ में फॉंट वेट लगाऊंगा हमने 900 वाले कॉपी किया था यह काफी सही लग रहा ठीक है और बट यहां पर वाइट वाइट जो है यह मिल जा र यहां रहा हूं ठीक है और यहां पर जो है मोन बॉर्डर जो यूजर कर रहत है यह इसको मैं चेंग कर कर देता हूं जो खुलर हमें काफी गया दा यह देख सकते हो आप पीछे जो है वह पूछ हो गया उस तरीका का कलर बट थोड़ा से सब्सक्राइब आर दीन करने किकोस ठीक थोड़ा सा मैंने और इसे डीम किया है ठीक है इतना है clear आप आगे बढ़ते हैं मैं इसका यहाँ पर टेक्ष था उसको भी लाल देता हूँ इसको copy कर लेता है सीड़ा से जी और यहाँ पर करते है paste और इसके जगार करूँगा मैं पी ठीक है और पी के सासा जो है यहाँ पर हम चेंज करेंगे color में सबसे पहले फूर्सत में आप color change करो ठीक है color change कर दिया बट यह पीछे आ रहा तो इसका भी जएड इंडेक्स बढ़ा थोड़ा सा इसमें अलग चीज करने के लिए एक काम करते हैं यहां पर कुछ ऐसा करते हैं जिसे बार कोड़ कर रहता है वह ऐसा कुछ हम लों सर्च करते है ठीक है तो मेरे नाजर में जो है एक मुझे फॉंट याद है मैं इससे थोड़ा सर्च कर लेता हूं अगर वह मिल है ठीक है वह फॉंट का नाम है लेब बरा नहीं एल आई पी आरे सम्ति यह रहा बट यह जो है थोड़ा सा अजीब हो गया यह रहा वो चीज जो मैं खोज रहा हूं अब इसमें से 128 है यह फिर ठट्टी नहीं है कर ला लाकर ले ठीक है यहां से रैइगुलर सेल्क्त कर लोगर यहां पर जाओ सेम होई प्रोसेस करना ओए इंपोर्ट क्लिक कर दो टोए जो सब सब से पहले आई कॉपी करो और आपने इसको यहां पर पेश्ट성 कर दिया ठीक अब इसको भी आपके आफ کرले ओर सबसे यह जा पर जाहाँ इसको चेश करनामे झाल इस और यहां से मैं करशी ब्रइबडा में इनी disorder करके नि चट शोटा नालरा तो 2VW मुझे काफी सही लग रहा है और अगर इतना सही है और मैं इसके आगे क्या कर सकता हूं और एक और कंटेंट यह आएगा वाट उससे पहले मैं काम करता हूं यह जो हमारा सरकल है इस सरकल को थोड़ा सा और कस्टमाइज करें और इसमें कुछ मैं चाहता हूं एनिमेश तो इसको थोड़ा सा ब्लर देता है ठीक है मैं इसमें अड़ करूंगा फिल्टर ब्लर और तूपिक्सल जो है दो ब्लर हो गया अभी आपको यहां पर कुछ नहीं दिख रहा था मतलब ब्लर नहीं दिख रहा था प्रॉपर जो है आपको सार्पनेस इसका देखो एज का सा ब्लर हो चुका है ठीक है तो हम वही कर रहे है यहां पर थोड़ा सा करेंगे इसको ब्लर और उसके साथ साथ जो है मैं सब्सक्राइब कर देते हैं और यहां पर हैस्टेग फ्फ्फ यह देख सकते हो आब बाहर की तरफ जो एक रेक देवने के लिए मिल रहा मतलब काफी करना चाहता हूं काफी बहतर लग रहा है कुल लग रहा है बट इसमें एनिमेशन जो है वह मैं एड करूंगा ताकि और ज्यादा यह कुल लगे ठीक है तो आँखों को बचाते है वह कोड करना है ठीक है अभी के लिए इतना ही रखते और इसमें जो है और एक की फ्रेम कुछ देखने के लिए चला उसकी आफ तो हम dazu है यहां से हटा सकते क्या है हटा तो सकते हैं चलो डिक्तत कि यहां पर 것은 करेंगे एनिमिशन और वेनिमेशन के साथ साथ जो यह पर लगा हैं मैं काम करता है यह सारे प्रोपर्टिस उक्ता खुट से लगा लूगा अ मिवंगों क něकिकाई तो waking Lives तीन सकेंड लीनियर चलेगा उसके बाद हमारा लीनियर के साथ साथ जो है इंफानाइट रहने चाहे और उसके साथ साथ अल्टरनेट ठीक है अब आप बैगरांड में आप देख सकते हैं कुछ वह जो है लाइट जो है कुछ इस तरह से फैल रहा पिजो वह मतलब नॉर्मल साइज में आरा आपको दिख रहा है वाइट जो थोड़ा सा बड़ा हो रहा है फिर इस प्रेट आप ध्यान से देखो वह बढ़ रहा घट रह हो रहा तो यह इसमें ने दिया है और मैं चाहता हूं उसका और फ्रण बैगरां उतना ने इनक्रान से और है और करते हैं जूझ stepping पेस्ट्रे में आप को पहेचांथ ही नहीं अव्याइघ मैं तो यह रेड और काफी जादा इच्छे स मिल जा रहा है कर एए इंग वाइड सभी तो आए शूता है मैं वाइट को थोड़ा सब्सक्राइब यह सेंब कलर देता हूं और सब्सक्राइब करता हुआ ऐग से वापस से आ रहा है कि अब ऐसा लगए मतलब कि बैक साइब कोनच ना इस वह जा रहा है वह तो चलो इसको भी थोड़ा सब्सक्राइब करते हैं मैंने चाहता कि यह नॉर्मल सा दिखे कुछ इसमें भी खेलते हैं ठीक है तो इसके लिए मैं एक काम करूंगा यहां पर ज्यादा कुछ नहीं है एक प्रोपर्टी लगा दूंगा हमारा एच्वन कहां के यह रहा ठीक है इसमें एक प्रोपर्टी लगाते हैं मिक्स ब्लेंड मोड और इसमें करते हैं डिप्रेंज टिक है इसका जश्ट उपोजिट कलर यहां पर नजर आएगा जैसे मालने यहां पर वाइग्राउंड की साफ़ अपना कलर जो चेंज कर लेगा यहां पर ब्लैक के साथ वाइट क आप इसको कर सकते हैं और बस मैने जसे बताया तो आप यहां बना सकते हो इसको इमेज कंटेंट के बाहर इसको बनाता हूं बाद हम लगा उसके बाद हम लिखते हैं फुलिष टैट से डव डेवलापर और उसके बाद लिखेंगे एक और जो है तीन हम ने डिसाइड कि टीन हमारा जो पैरग्राफ रहेगा देख वहाँ हो गया are you ice designer यहां पर करना मार्केटिंग तो इसके साथ मैं यहां पर एक आइकन करूंगा तो वह आइकन के लिए हम चलेंगे यहां पर पर आपने लिंक किया उसके उपर डाल दो यह इसके उपर पेस्ट कर दो ठीक है तो यह हमने कर दिया आप इसे कट कर दो अब मुझे कोई जरूरत नहीं है इसकी हमें जरूरत है यह एरो डाउन की तो यहां से कॉपी कर लो और यहां पर करो पेस्ट कट या पेस्ट कोई फर्फ पड़ा किदर गया हमारा कंटेंट ही नहीं दिख रिया पहले तो कलर चेंज करो और ढूंड़ो उसको पहले एक काम कर करता हूं सेंटर जैस्टिफाइब कंटेंट भी करता हूं सेंटर और उसके बाद जो इसको पूजिशन एपसलूट कर दिता हूं टॉप से करूंगा मैं 10% ठीक है और कलर जो है इसके अंदर का मैं करता हूं है यहां पर आप देख सकते हो हमारा जो हम चाहते कि यहां पर आ जाए तो टॉप से जो हम करते हैं इसको 10% पर आ रहा है और इसको करते हैं उपर से 40% यह यहां पर आ रहा ठीक है सम्तिंग सही सही तो है बट इसमें थोड़ा सा और मैं एक चीज़ा एट करता हूं गैप जो है टू वीड़लू का मतब यह जो गैप है इन उनका बीच का एरो और इसका उसका मैं बढ़ा रहा था ठीक है और उसके बाद जो है एक काम करते हैं आप पर फॉंट फैमिली डि ठीक है तो यहां पी जो है आप देख सकते कुछ इस तरीक है बाट काफी छोटा दिग जिसके वएसे हमसे ना होगा बरदास वाला पे लिंग आ रहा है तो यहां पर करते हैं टू वीडवलू यहां पर यहां पर यहां पर कॉपी ना करके मैं कहता हूं डॉट फ्लो टेक कंटेंट के अंदर जो हमारा आई टेग उसको कर दो भईया तुम पॉंट टाइज वन वीडवलू तो यह चोटा हो गया बाकी यह था अपने हिसाब से बढ़ा हो गया तो मुझे आप काफी साही लग रहा है यह चीज़ देख सकते हो यहां पर यूवाई डिजाइन और आप बैक साइड में देख सकते हो प्यारा सा जो है एनिमेशन देखने को आपको मिला मैंने सिर्प य यह था हमारा जो है आपको मैं दिखाता हूँ यह जो हमने सोचा था ठीक है कि कुछ इस तरीके से हम लोग क्रिएट करेंगा बट एजर रिजल्ट आप देख सकते हो कि यह जो आपके सामने दिख रहा है एजर रिजल्ट काफी उससे कई गुना खोबशूरत है और काफी ब नीचे हम क्रिएट करेंगे बहुत ही सांदार कुछ सोचेंगे अभी तक मैंने इतना कुछ सोचा था तो उससाब से हमने टॉप का सेक्शन में अब इसके नीचे सोचेंगे क्या एड किया जा सकता है ठीक है तो बाकि आप भी कमेंट करके बता सकते हैं कुई कौन-कौन से नीचे चीजे एड कर सकते हैं और इसमें जो क्या एनिमेशन एक्ष्ट्रा दें ठीक है आप बता सकते हो मतलब यह आपके ऊपर है टोटली जो है यह प्रोजेक्ट जो है आपके ऊपर डिपेंट करता है आप जैसा चाहोगा हम लोग वैसा कॉस्टमाइज करके इसको बना स से यकीन मानों थोड़े से पैसे लगते हैं बड़ आप इतना कुछ सीखके जाओगे मतलब आउट आप दो लेवल रहे गया जो मतलब नॉर्मल जो आपको हर जगा सिखाया जाता है उससे कई गुना उपर क्यूंकि आज कलके जो वेबसाइट आप देखते हो उसमें हमारा जो काफी एनिमेशन देखने को मिलता है कुछ मॉडन लुक रहा था आप यहां देख सकते हो यह कुछ आपको मॉडन जो तरीके से मैंने बताया आपको पॉटपोलियो वेबसाइट बनाने के लिए इस तरीके से आप जो यह तो बहुत बेसिक चीज है यार इससे भी नहीं है बाकी हमारा जो नेक्स्ट वीडियो में हम वापस से मिलते हैं चलो टाड़ा बाई बाई गुड़नेग